नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है Uttarakhand GK book wise series. आज की क्लास में हम बलोदी जी की जो हमारी सीरीज चल रही है, जिसमें हम उनकी पूरी किताब को एमसीक्यू के फॉर्मेट में कवर कर रहे हैं, इस सीरीज की सत्रहवीं क्लास यहाँ पे कवर करेंगे। सोलह क्लासेस हम अब तक कवर कर चुके हैं। अगर आपने उनको नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। सीरियल वाइज हम इस सीरीज में इस किताब को कवर करते हुए आ रहे हैं। आज की क्लास को भी वहीं से कंटिन्यू करेंगे जहां पर हमने लास्ट क्लास में छोड़ा था। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कौन सा दो वर्षीय फसल चक्र उत्तराखंड की वर्षा आश्रित क्षेत्रों में लोकप्रिय है? देखिए, वर्षा आश्रित क्षेत्रों में लोकप्रिय फसल चक्र आपने बताना है। चार प्रकार के फसल चक्र यहां पर दिए गए हैं, दो उन क्षेत्रों के लिए जो असिंचित क्षेत्र हैं और दो उन क्षेत्रों के लिए जो सिंचित क्षेत्र हैं। असिंचित क्षेत्र वो होंगे जहां पर सिंचाई की सुविधा उपलब्ध नहीं है, जो पूरी तरह से किसके ऊपर निर्भर है, वर्षा के ऊपर निर्भर है। तो क्वेश्चन ये असिंचित वाली फसल चक्र के बारे में पूछा गया है। फसल चक्र का मतलब होता है कि आपने एक फसल बोई, उसके बाद दूसरी फसल बोई, उसके बाद आप या तो वापस पहली वाली या कोई तीसरी फसल को बोएंगे और फिर वापस आप पहली वाली फसल पर आ जाएंगे। यानी एक पूरा चक्र जब पूरा हो जाएगा उसी का कहा जाएगा फसल चक्र। तो मैंने आपको कहा हमारे पास चार फसल चक्र हैं, दो हमारे पास असिंचित क्षेत्रों के हैं, यानी ऐसे क्षेत्र जो पूरी तरह से वर्षा पर आश्रित हैं, सिंचाई की सुविधा वहां पर नहीं है। जो असिंचित वाले क्षेत्र हैं वहां पर दो वर्षों के अंदर जो दो वर्षों का फसल चक्र होता है उसमें तीन फसलों को उगाया जाता है, और जो सिंचित वाले क्षेत्र हैं वहां पर चार या उससे ज्यादा फसलों को उगाया जाता है दो वर्षीय फसल चक्र के दौरान। ये सवाल उत्तराखंड में पेपर में पूछा गया है, इसलिए हम अन्य फसल चक्रों को भी यहां पे कवर करेंगे। जैसा मैंने कहा कि चार फसल चक्र हैं, दो असिंचित क्षेत्रों के। तो असिंचित क्षेत्रों का जो पहला फसल चक्र है वो आपका ये है। सबसे पहले धान, धान के बाद आपका गेहूं आता है और गेहूं के बाद मंडुआ आता है। उसके बाद भूमि को परती भूमि छोड़ दिया जाता है। परती भूमि छोड़ने का मतलब या परती का मतलब होता है कि भूमि को कुछ समय के लिए बिना खेती के छोड़ दिया जाता है, यानी इस दौरान कोई फसल नहीं बोई जाएगी। तो ये तीन फसलें बोई गई, सबसे पहले धान, फिर गेहूं, फिर मंडुआ, फिर भूमि को परती छोड़ दिया गया, फिर वापस से धान, गेहूं और मंडुआ। ठीक है, दूसरा जो होता है असिंचित क्षेत्रों में वो है आपका आलू, उसके बाद गेहूं और फिर आपका मंडुआ और फिर उसके बाद परती भूमि, यानी उसको खाली छोड़ दिया जाएगा। तो असिंचित क्षेत्रों के दो फसल चक्र हमने देखे, धान गेहूं मंडुआ, आलू गेहूं मंडुआ। यहां पर आप देखेंगे धान गेहूं मंडुआ और परती आपको देखने को मिला, ये आपका सही आंसर है। सिंचित क्षेत्रों में भी दो फसल चक्र हैं, पहले आता है धान, उसके बाद आलू, फिर धान और फिर गेहूं और उसके बाद फिर धान आलू गेहूं, इस प्रकार ये चक्र चलता रहेगा। यह आपका सिंचित क्षेत्रों में जहां पर चार या उससे ज्यादा फसलों को उगाया जाता है। तो सिंचित क्षेत्रों में पहला फसल चक्र है धान, फिर आलू, फिर धान और फिर गेहूं। दूसरा फसल चक्र है धान गेहूं धान गेहूं, यही दो आपस में रिपीट होते रहते हैं। ठीक है, तो हमने चार फसल चक्रों को यहां पर देखा। इसको लेकर एज इट इज सवाल, ये आपका एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। फसल चक्र बलोदी जी की पुस्तक में दिए गए हैं, तो हमने इस क्वेश्चन के माध्यम से पूरे कॉन्सेप्ट को यहां पर समझा। ठीक है, सिंचित क्षेत्रों में दो वर्षों में चार या उससे ज्यादा फसलें बोई जाती हैं और असिंचित क्षेत्र, असिंचित क्षेत्र यानी जो वर्षा आश्रित क्षेत्र है वहां पर तीन फसलें बोई जाती हैं, जिसमें एक चक्र ये है धान गेहूं मंडवा और फिर परती, और दूसरा चक्र था आलू गेहूं मंडवा। ठीक है, नेक्स्ट है, राज्य की सबसे पुरानी उप नहर ऊपरी गंगा नहर है, इसका निर्माण कब प्रारंभ हुआ था? राज्य के अंदर जो सबसे पुरानी नहर है वो हमारी ऊपरी गंगा नहर है या ऊपरी गंग नहर हम जिसको कहते हैं। इसका निर्माण शुरू हुआ था 1842 के अंदर। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर होगा। 1842 से लेकर अठारह सौ चौवन तक इसका निर्माण किया गया था। यह जो ऊपरी गंगा नहर है कहां से निकाली गई है? हरिद्वार से इसकी शुरुआत होती है और कहां तक जाती है? कानपुर तक जाती है। इसकी लोकेशन पूछी जाती है तो हरिद्वार से कानपुर तक यह नहर जाती है। ठीक है, इस नहर का निर्माण किसके नेतृत्व में किया गया था? तो पीबी कॉटले के नेतृत्व में किया गया था। ठीक है, इसका निर्माण जब हो गया पूरा अठारह सौ चौवन में, इसका उद्घाटन किसने किया? अठारह सौ चौवन में इसका उद्घाटन उस समय का जो गवर्नर जनरल था भारत का, डलहौजी, इसने किया था। ठीक है, नेक्स्ट है, ऊपरी गंगा नहर के आधुनिकीकरण का कार्य कब शुरू हुआ? जो ऊपरी गंगा नहर है इसका आधुनिकीकरण कब किया गया? यह किया गया था उन्नीस सौ तिरासी में। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर होगा। शारदा नहर का निर्माण कब और किस नदी पर हुआ था? जो शारदा नहर है आपकी 1920 में बननी शुरू होती है, 1928 में बनकर तैयार होती है और यह आपके काली नदी के ऊपर यानी शारदा नदी के ऊपर बनी हुई है। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। चंपावत के बनबसा से यह निकलती है आपकी जो नहर है, भारत और नेपाल की सीमा पर स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट है, Uttarakhand राज्य का नानक सागर बांध निम्नलिखित किस नदी पर स्थित है? नानक सागर बांध है जो यह उधम सिंह नगर और नैनीताल की सीमा पर स्थित है, इनकी सीमाओं पर स्थित है। और यह जो बांध है नानक सागर बांध, ये नंदौर नदी पर बना हुआ है। ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी नहर है जिसका निर्माण कराने का श्रेय पृथ्वीपति शाह की माता रानी कर्णावती को जाता है? तो इनमें से किस नहर का निर्माण रानी कर्णावती ने करवाया था? रानी कर्णावती ने राजपुर नहर का निर्माण करवाया था। ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर होगा। रिस्पना से पानी लेकर यह नहर झंडा साहिब के सामने तक जाती है, वहां पर जो तालाब है वहां तक जाती है। ठीक है, इस नहर का पुनरुद्धार किसने किया? तो इस नहर का पुनरुद्धार 1840 में हुआ पीबी कॉटले के द्वारा। ठीक है, राज्य में चाय की खेती को 1824 में सर्वप्रथम शुरू करवाया था। तो राज्य के अंदर क्वेश्चन बनता है कि ब्रिटिश शासकों के द्वारा चाय की खेती का कार्य सर्वप्रथम किस वर्ष शुरू हुआ? हमने विस्तार से अजय सिंह रावत जी की जब पुस्तक को कवर किया एमसीक्यू के फॉर्मेट में, उसमें अंग्रेज और चाय के बारे में विस्तार से जाना था। उसी के कुछ MCQs हैं यहां पर। राज्य के अंदर चाय की खेती 1824 में शुरू हुई और ये शुरू करी थी बिशप हेबर ने। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, बेसिकली 1824 में राज्य के अंदर चाय की खेती करने का सुझाव दिया था बिशप हेबर ने। कुछ जगहों पर दिया है कि इसने सुझाव दिया, कुछ जगहों पर दिया है कि छोटे पैमाने पर इसने शुरू कर दिया था। बाद में Uttarakhand के अंदर व्यापक पैमाने पर या व्यापक स्तर पर चाय की खेती किसने शुरू करी? डॉक्टर रायले ने 1835 के अंदर। ठीक है, जैसा हमारा अगला सवाल है, राज्य में व्यापक स्तर पर चाय की खेती को 1835 में प्रोत्साहित किया गया, तो किसके द्वारा किया गया था? शुरुआत बिशप हेबर करता है, लेकिन जो व्यापक स्तर पर किया गया वो डॉक्टर रायले ने किया था 1835 के अंदर। ठीक है, अगर हम घटनाक्रम को देखें, 1824 में बिशप हेबर सुझाव देता है और छोटे स्तर पर शुरू करता है। इसके बाद 1827 में डॉक्टर रायले यहां पर आता है। बाद में यह अपनी बातें, सारी जो बातें थी इसकी, जो इसने शोध में यहां पर पाया चाय के लिए ये उपयुक्त जगह है या नहीं, वो सारी बातें सरकार यानी जो कमिश्नर था विलियम ट्रेल उसको बताई। विलियम ट्रेल ने भारत का जो गवर्नर जनरल था विलियम बेंटिक उसको कहा। विलियम बेंटिक के कहने पर 1834 में देश में चाय कमेटी का गठन किया गया और चाय कमेटी के गठन के बाद 1835 में राज्य के अंदर व्यापक स्तर पे चाय की खेती शुरू हुई। ठीक है, Uttarakhand चाय विकास बोर्ड स्थापित किया गया है। तो Uttarakhand चाय विकास बोर्ड कहां पर है और कब बना? देखिए, Uttarakhand चाय विकास बोर्ड की जो स्थापना हुई थी वो अल्मोड़ा में हुई थी। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। इसकी स्थापना 11 फरवरी 2004 को हुई थी। ठीक है, 2021 में जो Uttarakhand चाय विकास बोर्ड है इसे गैरसैंण स्थानांतरित करने की घोषणा की जा चुकी है। तो वर्तमान में गैरसैंण करेंगे, लेकिन स्थापित कहां हुआ था? अल्मोड़ा में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है, गढ़वाल क्षेत्र के किस स्थान पर वर्ष 1843 में चाय की फैक्ट्री लगाई गई थी? देखिए, गढ़वाल के अंदर पहली जो चाय की फैक्ट्री लगी वो 1843 में लगी, पौड़ी के गढ़ौली नामक जगह पर लगाई गई थी। ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। Uttarakhand के अंदर चाय का जो पहला कारखाना या फैक्ट्री लगाने का प्रयास किया गया था वो चमोली के लोहाब में किया गया था, लेकिन वो असफल रहा। गढ़वाल की पहली जो चाय फैक्ट्री लगी वो 1843 में पौड़ी के नजदीक गड़ौली में लगी और इस फैक्ट्री को डी ए चौफिन नामक एक अधिकारी ने लगाया था। इस नाम को भी याद करेंगे, वर्ष को याद करेंगे, लोकेशन को याद करेंगे। अगला, राज्य में फलों उत्पादन की व्यावसायिक शुरुआत कब से होती है? तो फल उत्पादन Uttarakhand में पहले से ही काफी ज्यादा प्रचलित था। इनकी व्यावसायिक शुरुआत यानी व्यापार के तौर पर इनको कब से शुरू किया गया? व्यावसायिक शुरुआत होती है अठारह सौ उनहत्तर से। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। अठारह सौ उनहत्तर में फल उत्पादन की व्यावसायिक शुरुआत Uttarakhand में होती है। अठारह सौ उनसठ में आप जानते हैं क्या हुआ था, राज्य का जो पहला उद्यान है चौबटिया उद्यान, इसकी स्थापना करी गई थी। चौबटिया उद्यान के पहले सुपरिटेंडेंट कौन थे? उनका नाम कई बार पेपर में आया है, डब्ल्यू क्रो इनका नाम था। ठीक है, तो चौबटिया उद्यान कब बना? उन्नीस, अ, अठारह सौ उनहत्तर में बना। ठीक है, जो ये चौबटिया है आपका अल्मोड़ा में पड़ता है, इसे फल उद्यान का स्वर्ग कहा जाता है। ठीक है, चौबटिया में पर्वतीय फल शोध केंद्र की स्थापना कब करी गई थी? तो चौबटिया के अंदर पर्वतीय फल शोध केंद्र यानी कि हिल फ्रूट रिसर्च स्टेशन ये बनाया गया था 1932 के अंदर। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। चौबटिया में चौबटिया उद्यान कब बना? तो 1869। वहां पर पर्वतीय फल शोध केंद्र कब बना? तब आप कहेंगे 1932 में। चौबटिया को फलोद्यानों के स्वर्ग के नाम से भी जाना जाता है। Uttarakhand राज्य का निम्नलिखित में से कौन सा स्थान है जिसे फलोद्यान का स्वर्ग नाम से जाना जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, कई बार दिख चुके, चौबटिया को कहते हैं। ठीक है, जो भवाली है नैनीताल का उसे पर्वतीय फल बाजार कहा जाता है और फलोद्यान का स्वर्ग कहेगा तो आप चौबटिया को कहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है, उत्तराखंड में विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहां स्थित है? देखिए, विवेकानंद पर्वतीय कृषि अनुसंधान संस्थान जो है आपका, इसकी स्थापना होती है 1924 के अंदर। जब इसकी स्थापना हुई थी तो ये आपके कोलकाता में स्थित था। इसको लेकर क्वेश्चन बना है पेपर में, एक ही पेपर में दो क्वेश्चन इसको लेकर बने थे। तो इसकी स्थापना हो रही है 1924 के अंदर कोलकाता में। उत्तराखंड में इसे कब लाया गया? उत्तराखंड में इसे 1936 में लाया गया। और कहां पर लाया गया? तो इसे अल्मोड़ा में लाया गया। तो ये कहां पर है आपका? ये अल्मोड़ा में है। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। इसके संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक का नाम था बोसी सेन, इसको भी ध्यान रखेंगे। तो संस्थापक ये हैं, स्थापना यहां हुई, वर्तमान में यहां है, 1936 से है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, किस वर्ष देहरादून में रेशम कीट पालन फर्म की स्थापना की गई थी? देहरादून के अंदर रेशम कीट पालन फर्म इसे स्थापित किया गया था 1958 में। ये सवाल भी पेपर में बना है। देहरादून में रेशम कीट पालन फर्म अट्ठावन में बनी और अल्मोड़ा में पूछेगा तो अल्मोड़ा में 1961 में बनी और राज्य के दूसरे स्थानों पर 1968 में बनी। ठीक है, रेशम उत्पादन उत्तराखंड में होता है। कौन किस किस प्रकार के रेशम उत्तराखंड में पाए जाते हैं? तो मलबरी, टसर, मूंगा, एरी रेशम, ये सारे उत्तराखंड में पाए जाते हैं, यानी उनका उत्पादन राज्य के अंदर होता है। ठीक है, पर्वतीय क्षेत्रों में सीढ़ी नुमा खेती के लिए सीढ़ियां अधिक से अधिक कितने प्रतिशत भूमि की ढाल तक बनाई जानी चाहिए? यह क्वेश्चन भी एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, एज इट इज आपसे पेपर में पूछा गया था। पर्वतीय क्षेत्रों में सीढ़ीनुमा खेती के लिए जो सीढ़ियां बनाई जाती हैं अधिक से अधिक 15% भूमि की ढाल तक बनाई जानी चाहिए। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। राज्य में दूध एवं दुग्ध उत्पादों को किस ब्रांड नेम से बेचा जाता है? सिंपल सा क्वेश्चन है, कई बार पेपर में आया है। राज्य के अंदर दूध और उसके उत्पादों को आंचल ब्रांड नेम से बेचा जाता है। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। दूध या दुग्ध उत्पादन को लेकर के तीन इंपॉर्टेंट सवाल जो पूछे जाएंगे, इसी के साथ नोट कर लीजिए। राज्य का पहला दुग्ध संघ कहां पर स्थापित किया गया था? राज्य का पहला दुग्ध संघ हल्द्वानी में बना था 1949 के अंदर। ठीक है, दूसरा सवाल, मिल्क पाउडर प्लांट ये कहां है उत्तराखंड में? ये उधम सिंह नगर में है। और तीसरा, डेयरी शोध एवं विकास केंद्र ये कहां है? तो वो आपके नैनीताल में है। ठीक है, नेक्स्ट है, उत्तराखंड में एक नाली जमीन कितने वर्ग मीटर के बराबर होती है? यह भी एक प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। अब क्योंकि हम उत्तराखंड में कृषि, यहाँ की फसलें, यहाँ की भूमि के सवालों को देख रहे हैं, तो हम इन सवालों को भी साथ-साथ में कवर करेंगे जो इसी टॉपिक से रिलेटेड हैं और प्रीवियस ईयर के हैं। उत्तराखंड में भूमि मापन की जो पैमाना है, भूमि मापन की जो इकाइयां हैं, वो नाली है, मुट्ठी है, इसमें भूमि को मापा जाता है। एक नाली जमीन में आपके 200 वर्ग मीटर की जमीन शामिल है, तो ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, कितनी नाली मिलकर एक बीघा बनाती हैं? तो ढाई नाली मिलकर आपके एक बीघा का निर्माण करती हैं। ठीक है, एक नाली में कितनी मुट्ठी होती है? 16 मुट्ठी होती है। ठीक है, उत्तराखंड में भकार शब्द का उपयोग होता है, तो राज्य के अंदर ये जो भकार शब्द है किसके लिए इस्तेमाल होता है? खाद्यान्न संग्रह हेतु। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। सवाल बनता है, जैसे एक पेपर में सवाल आया था कि चाल खाल का संबंध किससे है राज्य के अंदर, तो चाल खाल का मतलब होता है जल संग्रहण से। इसी प्रकार भकार शब्द आपके खाद्यान्न संग्रहण से संबंधित है। राज्य में उत्पादित मंडुआ अनाज का निर्यात किया जाता है। जैसे एक औषधि थी झूला वनस्पति, जो झूला वनस्पति औषधि है यह किस देश को भेजी जाती थी? यह भेजी जाती थी फ्रांस को। इसी प्रकार जो हमारा एक प्रमुख अनाज है, प्रमुख उत्पादन यहाँ हम करते हैं मंडवा का, इसकी मांग ज्यादा कहां पर है? इसकी मांग है जापान में। ये जापान को ज्यादा निर्यात किया जाता है। तो क्वेश्चन बनता है झूला वनस्पति किसे? फ्रांस को, मंडवा जापान को। ठीक है, इसको भी ध्यान रखेंगे। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने uttarakhand gk के 20 सवालों को यहां पर कवर किया। बलोदी जी की पुस्तक की 17वीं क्लास हमने आज यहां पर कंप्लीट करी। कुछ और क्वेश्चन हैं प्रीवियस ईयर के हैं, कुछ इंपॉर्टेंट हैं इसी टॉपिक से रिलेटेड, उनको अगली क्लास में कवर करेंगे। और फिर एक बार जो बलोदी जी का हमारा अगला अध्याय है उसमें हम एंटर करेंगे जो आपके जनगणना से संबंधित है। उत्तराखंड की जनगणना, जनगणना के आंकड़े हमने कई बार कवर किए हैं। अब सीरियल वाइज हम चल रहे हैं, तो एक बार और रिवीजन जनगणना का, उत्तराखंड की जनगणना का आपका हो जाएगा इसकी अगली क्लास में। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। Thank you friends.